नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दोस्तों, सबसे पहले तो मैरी क्रिसमस और फिर आज ही संकष्टी चतुर्थी का व्रत भी है। भगवान गणेश को प्रसन्न करने के लिए रखा जाने वाला सबसे पावन व्रत। इस बार ये व्रत 25 दिसंबर को है और प्रत्येक महीने की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को यह व्रत मनाया जाता है। भगवान गणेश जी अपने बुरे समय और कठिनाइयों को दूर करने के लिए हम उनसे प्रार्थना करते हैं। इसके अलावा इस दिन व्रत रखने से मनुष्य को बुध दोष से भी बुरे प्रभाव से मुक्त हो जाता है, यानी वाणी की समस्या होती है, कभी-कभी बिना मतलब के अपयश मिलते हैं, इन सभी चीज़ों से बचा जा सकता है। साथ ही नज़र दोष भी नहीं लगता और बुद्धि तेज होती है, सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। और इस दिन बन रहे हैं अद्भुत संयोग। पांच राशियों की किस्मत चमकने वाली है और मिलने वाला है बहुत सारा सुख, ऐश्वर्य, धन लाभ, गाड़ी, बंगलो, सब कुछ। यानी और दिनों की अपेक्षा आपको इस दिन आपके कुछ ऐसे ग्रहों के संयोग ही बन रहे हैं कि आपके पक्ष में सारे सितारे आ चुके हैं और आपकी मनचाही मनोकामना भी पूर्ण होगी। तो आइए हम सबसे पहले जानते हैं वो लकी कौन-कौन से राशि हैं। दोस्तों, गणेश जी की कृपा मिल रही है कुल पांच राशियों को और उसमें से सबसे पहली लकी राशि है कर्क राशि। कर्क राशि वालों, गणेश जी की कृपा से सारी समस्याओं का हल निकल आएगा और आपको काम के नए अवसर मिलेंगे। साथ ही धन का आगमन होता रहेगा। धन आगमन आपका बहुत ही आराम से पैसे आते रहेंगे, आपका मन भी प्रसन्न रहेगा, पारिवारिक समस्याओं से भी आप तनाव मुक्त रहेंगे और सब कुछ बेस्ट बेहतर हो जाएगा। अब हम बात करते हैं दूसरी लकी राशि की, वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों, आपके नौकरी में पर मनचाहा परिवर्तन होगा। आर्थिक रूप से आप बहुत समृद्ध होंगे, परिवार में सुख समृद्धि आएगी और परिवार में शुभ कार्य होंगे। तीसरी लकी राशि है तुला राशि। तुला राशि वालों, आपको गणेश जी की कृपा से मान सम्मान की प्राप्ति होगी, नौकरी में पदोन्नति होगी और धन का लाभ होगा। गणेश जी की कृपा दृष्टि में आप पांच राशि वाले बहुत ही लकी बन रहे हैं क्योंकि गणेश जी का विशेष आशीर्वाद आपके ऊपर बरस रहा है। धन का लाभ। छठी राशि है वृश्चिक राशि। आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा और गणेश जी आपके सारे रुके हुए कार्य बनाने में सहायता प्राप्त करेंगे आपको। साथ ही आपके घर में खुशियों का वातावरण रहेगा और आपका मन प्रसन्न रहेगा। धन का आगमन सुचारू रूप से होगा। पांचवी लकी राशि है मीन राशि। आपका धन का लाभ तो हो ही रहा है क्योंकि गणेश जी जहाँ रहेंगे वहाँ बुद्धि और धन तो देते ही हैं। आपका स्वास्थ्य में भी सुधार होगा, मान सम्मान बढ़ेगा, और परिवार में खुशियां आएंगी, घर में मंगल कार्य हो सकते हैं, संतान सुख उत्तम बना रहेगा। और विशेष कृपा दृष्टि में आप पांच राशि वालों, आपके लिए ये समय बहुत शुभ है। आप गणेश जी का नाम लेकर कार्य की शुरुआत करें, आपको हंड्रेड परसेंट सफलता मिलेगी। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा होगा। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिए। साथ ही कमेंट बॉक्स में हमें आपका इंतजार रहेगा। जय गणेश लिखना ना भूलें। धन्यवाद।